ग्राम रिछेड़ा के समीप बीती रात्रि खेत से घर जा रहे 48 वर्षीय किसान पर जंगली सुअर ने किया हमला, उपचार जारी। जुन्नारदेव जनपद क्षेत्र के ग्राम पंचायत रिछेड़ा के समीप बीती रात्रि अपने खेत से वापस घर जा रहे किसान पर जंगली सूअर ने हमला कर घायल कर दिया, जिसका उपचार सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में अभी जारी है। मामले के संदर्भ में पीड़ित सुम्मारी बरखाने पिता छतन बरखाने उम्र 48 वर्ष ने जानकारी देते हुए बताया कि बीती रात्रि लगभग 9 एवं 10 बजे के दरमियान वह अपने खेत से वापस घर जा रहा था, तभी रास्ते में जंगली सूअर ने हमला कर घायल कर दिया, जिन्हें स्थानीय लोगों एवं परिजनों की सूचना पर 108 की सहायता से सामुदायिक अस्पताल जुन्नारदेव पहुंचाया गया, जहां पर उनका अभी प्राथमिक उपचार जारी है। फिलहाल डॉक्टर के अनुसार पीड़ित खतरे से बाहर बताया जा रहा है।
जंगली सुअर थी वो।
जी, कैसे हुआ?
बस मैं उधर से रिछेड़ा से आ रहा था।
हाँ,
आया और वही टेक है, थोड़ा सा टेक पड़ता है, वहाँ से नीचे उतर रहा था।
हाँ।
वहाँ उतरा है और मैंने भी नहीं देखा ना उनने भी नहीं देखी। और जैसे मैं आया तो वैसे उनने जैसे देखा तो वो धाड़ से अपन इंदाला तो था वहाँ पर, पैदल आ रहा था तो उसने पैरे फेंक दी। फिर मैं गिर गया। गिरने के बाद फिर उसने अचानक हमला कर दिया यहाँ पर पैर पे, बस।
तो आप पैदल से गाड़ी से थे?
पैदल था और बाकी गिरा पड़ा रहा।
पैदल।
फिर मेरे को मेरे यहाँ लड़का था तो वो पीछे से आ रहा था, वो मतलब बहुत पीछे था वो।
हाँ।
और उसने यहाँ फिर बाद में आके देखा जब मैंने उठा कर और फिर इधर फिर एक सौ आठ को फ़ोन किया उन्होंने।
अच्छा, तो पैर में बस लगी?
हाँ, पैर में है, ये कमर में है और ये लगा है यहाँ पर, इधर साइड सब लगा है और ये पीठ में है।
हाँ। सर, अपने आप पे कोई जंगली सुअर हमले का कोई पेशेंट आया है, कैसा है?
हाँ, रात को डॉक्टर रोमा मूलचंदानी की ड्यूटी में एक पेशेंट आया था, रिछेड़ा का पुरुष है, जिस पे बताया कि जंगली जानवर ने उस पर हमला कर दिया था। उसके पैर में चोटें आई हैं, लेकिन ऐसा गंभीर चोटें नहीं हैं, मरीज स्टेबल है, कोई डरने की बात नहीं है। और अभी एक दो दिन हम उसको यहाँ पर रखेंगे, फिर उसको डिस्चार्ज कर देंगे।
उसका उपचार हो गया?
हाँ, उपचार हो गया उसका।